तो हेलो बच्चों, आज हम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का लेक्चर नंबर टेन में समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता के बारे में हम स्टडी करेंगे, ठीक है। पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि जो संधारित्र होता क्या है, यानी कि इसका इंट्रोडक्शन हमने बता चुका है पिछली वीडियो, यानी कि नाइन में आप देख सकते हो। आज हम बात करेंगे समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता पर, ठीक है। तो आइए इसका सिचुएशन देख लेते हैं, फिगर का क्या है कि मान लेते हैं कोई धातु की दो प्लेट है, ए और बी है, इसको डी डिस्टेंस की दूरी पर हम रख देते हैं, ठीक। ये एक दूसरे क्या है, समांतर है। ये प्लेटों के मध्य हम कोई वायु या परावैद्युत पदार्थ भरा हुआ है, ठीक है, इनके मध्य में, जिसका के आपका के परावैद्युत अंक मान लेते हैं के है, ठीक है। तो इसी को कहते हैं समांतर प्लेट संधारित्र का, ठीक है। तो अब इसमें प्रत्येक में मान लेते हैं आपका जो क्षेत्रफल है कैपिटल ए है, और जो आपका पृष्ठ जो क्षेत्रफल है मान लेते हैं सिग्मा है, दोनों प्लेट में यहाँ पे आपका सिग्मा है और यहाँ मान लेते हैं सिग्मा है, और दोनों प्लेटों के बीच का जो विभवांतर है भी मान लेते हैं। आपका जो दूसरा वाला प्लेट है वो पृथ्वी से सीधे से जुड़ा हुआ है, ठीक है, पृथ्वी से जुड़ा हुआ है। तो हमने गॉस लॉ के एप्लीकेशन में बताया था कि जब असमान रूप से चालक दो प्लेट अगर समांतर रखे हैं तो वहां पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है आपका कितनी होती है, E equal to sigma K epsilon naught, ठीक है। यानी एक प्लेट आपका ए प्लस है, दूसरा माइनस है, अगर दोनों आपका सिग्मा है तो आपका जो वहां पे जो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वह sigma equal to K epsilon naught, ठीक है। तो ये आपका sigma K upon sigma upon K epsilon naught. तो सिग्मा इक्वल टू होता है क्यू अपान ए, तो यहाँ पे रख देते हैं तो Q upon A K epsilon naught हो जाएगा, ठीक। तो <clears throat> अब प्लेट की जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, यदि प्लेट के बीच की डिस्टेंस are है और विभवांतर दोनों प्लेट के बीच का कितना है, भी है, तो आपका भी यानी ई इक्वल टू we, तो यहाँ से विभवांतर आपका आ जाएगा V into E into D, ठीक है। तो यानी कि भी ई की जगह पे ए वाला वैल्यू रख दीजिए, तो Q D upon K epsilon naught A, ठीक। और यहाँ पे जो आपका विभवांतर आ जाएगा कितना आ जाएगा, तो विभवांतर यानी कि प्लस आपका क्यू डी, तो यहाँ पे आपका जो capacitor यानी सी इक्वल टू जानते हो जो कैपेसिटी होती है क्यू अपान भी, तो यहाँ पे भी का वैल्यू रख दोगे आप तो Q D upon K epsilon naught, तो यहाँ से K epsilon naught A into D आ जाएगा, ठीक। तो ये क्या आ जाएगा आपका संधारित्र, यानी कि जब दो प्लेट समांतर रखे हुए हों तो वहां की जो धारिता होगी कितना होगी, K epsilon naught into A. यदि हम परावैद्युत पदार्थ वाले मीडियम में रख देते हैं तो के का वैल्यू कितना आ जाएगा, ए, यानी वायु या निर्वात में, वायु या निर्वात में आपका K epsilon naught A upon D होगा, ठीक है, और ये डाइइलेक्ट्रिक मीडियम में आपका C upon sigma A upon D, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा परावैद्युत आपका वायु या निर्वात में sigma A upon D upon C, ठीक है। तो यानी कि ये आपका रहा कि समांतर प्लेट की धारिता जब आपकी अगर परावैद्युत पदार्थ के या एयर मीडियम में रखें तब क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ से जो इक्वेशन आया है ये वाला, यहाँ से तीन बात आपका है, E C proportional to A, C proportional to one upon D, C proportional to K. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब क्वेश्चन आता है कि हम किसी भी capacitor की जो धारिता यानी कैपेसिटी है वो कैसे बढ़ा सकते हैं, किसी भी संधारित्र की धारिता हम कैसे बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ से पहला जो पॉइंट है आपका सी प्रोपोर्शनल टू ए, तो इसका मतलब क्या है कि जो संधारित्र की धारिता होती है वह आप कैसे बढ़ा सकते हो, एरिया, उसका क्षेत्रफल क्या करते हैं, ज़्यादा बढ़ा देते हैं, यानी कि क्षेत्रफल हमको ज़्यादा लेना चाहिए, capacitor का जो क्षेत्र प्लेट की वो ज़्यादा होना चाहिए। दूसरा क्या है, वन अपॉन डी, यानी कि जो डी क्या है आपकी जो डिस्टेंस है, यानी कि capacitor one upon D, यानी कि जो धारिता होती है प्लेटों के बीच की जो दूरी है उसके व्युत्क्रमानुपाती होती है, यानी कि जो संधारित्र की धारिता है, धारिता को हम बढ़ाने के लिए कम डिस्टेंस पे लेंगे, यानी कि बहुत पास पास लेंगे, बहुत समीप लेना चाहिए, जिससे हमें capacitor की जो धारिता है बढ़ा सकते हैं। दूसरा है डाइइलेक्ट्रिक, यानी कि के, यानी कि ये परावैद्युत के समानुपाती होती है। <clears throat> तो यानी कि हमें ऐसा मीडियम लेना चाहिए जिसका परावैद्युतांक क्या हो, ज्यादा हो, क्या हो, परावैद्युतांक उसका ज्यादा हो, किसी ऐसे मीडियम को लेना चाहिए। तो तीन बातें याद रखना चाहिए संधारित्र की धारिता बढ़ाने के लिए। पहला, एरिया ज़्यादा होना चाहिए, आपका बहुत पास होना चाहिए, और किसी ऐसा मीडियम में रखना चाहिए जिसका परावैद्युतांक क्या हो, ज़्यादा हो। तो यही तीन बातें होंगी जिससे आपकी संधारित्र की धारिता को आप बढ़ा सकते हो, ठीक है। अब अगर ये जो डाइइलेक्ट्रिक मीडियम है, ठीक है, अब यहाँ पे यदि हम छोटे से कोई आपका आंशिक रूप से अगर हम परावैद्युतांक भरा हो तब क्या होगा धारिता इफेक्ट, उसको हम देखेंगे, ठीक है। तो दूसरा डेरिवेशन है आपका आंशिक रूप से परावैद्युत पदार्थ द्वारा भरे संधारित्र की धारिता, यानी कि capacity of capacitor partially filled with dielectric, यानी आंशिक रूप से परावैद्युत पदार्थ द्वारा भरे, यानी ये जो मीडियम है यहाँ मान लेते हैं कोई टी डिस्टेंस की मोटाई की जो परावैद्युत पदार्थ को हम रख देते हैं, तब क्या इफेक्ट होगा उसके बारे में हम देखेंगे, ठीक है। तो फिगर के बारे में हम देख लेते हैं क्या है कि यहाँ पे जो है संधारित्र की प्लेट टी मोटाई की संधारित्र की प्लेट, ठीक है, आपका मान लेते हैं एक संधारित्र की प्लेट है टी मोटाई की तथा परावैद्युतांक के क्या है, परावैद्युतांक टी मोटाई की कोई प्लेट है, यहाँ से मान लेते हैं टी है, परावैद्युतांक की एक पट्टी मान लेते हैं यहाँ पे रखी हुई है, ठीक है, टी मोटाई है और परावैद्युतांक की एक पट्टी में रख दिए हैं, यानी ये जो मीडियम है यहाँ पे रख दिए हैं। तो प्लेटों के मध्य जो वायु की दूरी होगी वो कितना होगी, यहाँ से टोटल प्लेट की दूरी कितनी है, डी है। तो वायु में जो आपकी दूरी होगी तो टी जो आपका प्लेट है उससे माइनस होगी, यानी कि डी माइनस टी हो जाएगा। प्लेटों के मध्य वायु में दूरी जो होगी आपका डी माइनस कितना हो जाएगा, टी। तो ध्यान रखे रहेगा कि आपका जो टोटल डिस्टेंस है आपका कितना है, डी, और यहाँ जो परावैद्युतांक प्लेट को हम रख दिए हैं के टी मोटाई वाले, तो फिर हम यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस निकालेंगे टोटल कितना हो जाएगा, डी माइनस टी, ठीक है, यानी कि डी में से टी को माइनस कर देंगे तो हमें इतना निकल जाएगा। तो <clears throat> और इसका जो प्रत्येक प्लेट का मान लेते हैं एरिया कितना है, ए है, प्लस ए पे प्लस आवेश है, बी पे आपका माइनस आवेश है, और एक सिरा आपका पृथ्वी से जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब इस पे आवेश कितना है, प्लस क्यू चार्ज है। यदि हम प्लेट ए की जो इलेक्ट्रिक फील्ड है मान लेते हैं ई वन है और इसका ई टू है, ठीक है, तब हमें जो प्लेटों के मध्य वायु में, यानी कि पहला वाला, ठीक है, वायु में जो हमें निकालना होगा, एयर मीडियम में हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे तो Q upon epsilon naught upon A, यानी कि दो असमान रूप से जो आवेशित प्लेट है उनके बीच का जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है कितना होता है, Q upon epsilon into A. जैसे यहाँ पे हम निकाले थे के epsilon naught electric dielectric medium के लिए, तो ये एयर के लिए हम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, एप्सिलॉन not into ए, ठीक है। अब दूसरा क्या है, डाई इलेक्ट्रिक मीडियम में ई टू क्षेत्रफल, यानी कि Q upon epsilon naught K into A, यानी कि एयर मीडियम में और ये डाई इलेक्ट्रिक मीडियम में, दोनों में निकाल लेते हैं। तो जो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड होता है अगर प्लेटों के बीच का विभवांतर भी है तो ई इक्वल टू होता है भी अपान डी, तो हो जाएगा V into E into D हो जाएगा। तो अब हम विभवांतर अगर एयर में हम निकाल लेते हैं, दूसरा आपका विभवांतर डाई इलेक्ट्रिक भी निकाल, तो ये आपका इनके बीच का टोटल आपका क्या आ जाएगा, विभवांतर, ठीक है। तो V equal to होता है ई इंटू डी, तो पहला आपका इलेक्ट्रिक फील्ड एयर वाले में ई इंटू डी, तो डी माइनस कितना हो जाएगा टी, एयर मीडियम के लिए, ठीक है। तो उसमें से आपका जो डी मोटाई है वो क्या होगा, माइनस हो जाएगा, तो हमें डी माइनस जो दूरी होगी आपका कितना आ जाएगा, डी माइनस टी। और डाई इलेक्ट्रिक मीडियम यदि लेते हैं तो टोटल, तो सिर्फ आपका क्या होगा, टी, यानी जो जो टी मोटाई का। तो यहाँ से आप विभवांतर निकाल लो, ई का वैल्यू कितना आ गया है एयर मीडियम के लिए, यहाँ से क्यू अपान ए, और यहाँ पे जो डिस्टेंस है कितना आ गया, टी माइनस टी।
और यहाँ भी उसी तरह ले लीजिए Q upon K epsilon naught into T, और यहाँ पे आ जाएगा इंटू दूरी कितना है टी। तो Q upon epsilon naught D minus T common ले लिए तो बचा कितना टी अपान के यहाँ पे, और ये पूरा टर्म क्या होगा माइनस। तो आपका कितना है, तो सी इक्वल टू होता है क्यू अपान भी, तो आपका कितना आया था यहाँ पे V equal to Q upon epsilon naught, common ले लिए थे ये वाला टर्म, तो D minus T plus T upon K. तो ये जो भी का वैल्यू है हम यहाँ पे पुट कर देते हैं, तो ये आ जाएगा Q upon Q upon A epsilon naught D minus T T. तो यहाँ पे जो सी का वैल्यू आ जाएगा आपका क्यू क्यू कैंसिल हो जाएगा, तो sigma A minus upon D minus T plus T upon K. तो अगर हम आंशिक रूप से परावैद्युत पदार्थ को यदि हम भर देते हैं तब संधारित्र की जो धारिता होगी, यानी आंशिक रूप से जो परावैद्युत पदार्थ द्वारा भरे संधारित्र की जो धारिता होगी आपका कितना आ जाएगा, epsilon naught A D minus T plus T upon K. तो ये आपका आ गया capacitor का अगर आंशिक रूप से है तो। तो अब के का जो मान होता है वन से अधिक होता है, यानी कि जो प्लेट के मध्य जो प्रभावी दूरी जो होती है कम हो जाती है, जिससे आपकी धारिता बढ़ जाती है। यानी कि जो यहाँ पे हम किसी मीडियम को रख देते हैं तो यहाँ से जो आपका इफेक्टिव जो दूरी होगी कुछ परावैद्युत पदार्थ की कम हो जाती है, जिससे आपकी धारिता क्या होती है बढ़ जाती है। इस कहने का वही मतलब, यानी कि जो इसका परावैद्युत पदार्थ का जो मान होता है वन से अधिक होता है, तो प्लेटों के मध्य हमें अगर डाइइलेक्ट्रिक मीडियम में कोई आंशिक रूप से परावैद्युत पदार्थ हम रख देते हैं टी मोटाई के, तो जिससे आपका जो दूरी होता है उस पर इफेक्ट हो जाता है, यानी कि कम हो जाता है, जिससे आपकी संधारित्र की धारिता बढ़ जाती है। तो इस इक्वेशन से कुछ आपका केस एराइज होती है, आइए देख लेते हैं कि यदि हमका, यदि प्लेटों के मध्य पूरे स्थान पर परावैद्युत पदार्थ भरे हो तो, ठीक है, यानी कि ये जो यदि पूरे स्थान पर परावैद्युत पदार्थ भरे होंगे तब क्या होगा, टोटल सिर्फ डी होगा, तब ये नहीं होगा। तो यहाँ पे टी के स्थान पे क्या आ जाएगा, डी, तो डी डी कैंसिल हो जाएगा, तो जो धारिता आएगी आपका K epsilon A upon D आएगा। यदि हमें पूरे यानी यहाँ पे यदि आपका पूरा डाइइलेक्ट्रिक मीडियम हो जाता है तब वहां पे क्या हो जाएगा, K epsilon naught upon A. यदि प्लेटों के मध्य पूरे स्थान पर परावैद्युत पदार्थ भर देते हैं तो। एयर मीडियम के लिए K epsilon naught A upon D, केवल आपका एयर मीडियम के लिए क्या हो जाएगा, K epsilon naught A upon D. यदि हम प्लेटों के मध्य टी मोटाई की धातु की पट्टी हो, यानी कि टी मोटाई की धातु की पट्टी हो जाती है, तब क्या होगा, C equal to K epsilon naught D minus T, यानी कि सिर्फ एयर के लिए निकालेंगे तो डी को लेंगे, अब पूरे धातु की पट्टी है उसके लिए हम निकालेंगे तो डी में से माइनस टी हो जाएगा, जिससे आपकी वहां की जो संधारित्र की धारिता है epsilon naught D minus T होगा।
एक बार केवल एयर के लिए, दूसरा यदि हम उस पट्टी जो परावैद्युत पदार्थ में रखे हैं उसके लिए निकालें तो आपका क्या हो जाएगा, epsilon naught A D minus T. ठीक है, तो ये आपका रहा किसी वैद्युत संधारित्र की धारिता यानी कि समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता को ज्ञात करना जब आपका आंशिक रूप से परावैद्युत पदार्थ द्वारा भरे संधारित्र की धारिता यानी कि आंशिक रूप से परावैद्युत पदार्थ के भरे हुए हैं तब, और समांतर प्लेट में रखे हो तब आपकी धारिता क्या होगी, ये दोनों आपका इसमें क्लियर हो गया। तो नेक्स्ट हम बताएंगे गोलाकार संधारित्र की धारिता कैसे आपका फाइंड किया जाता है, यानी कि capacity of spherical capacitor. Thank you. आ, आप वीडियो अपलोड देख सकते हैं पिछले वाला, तो आपको क्लियर हो जाएगा कि संधारित्र होता क्या है, इंट्रोडक्शन आप देख सकते हैं, तब आपको बेटर आएगा। तो पहले आप उस वीडियो को देखिएगा, तब इसके बाद ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आएगा। Thank you.